मिथिला के Darbhanga एयरपोर्ट से रामनगरी अयोध्या के लिए विमान सेवा एक फरवरी से शुरू। पटना, मिथिला और अवध अब विमान सेवा से जुड़ने जा रहा है। एक फरवरी से स्पाइस जेट मिथिला के दरभंगा से रामनगरी अयोध्या तक सीधा विमान सेवा शुरू करने जा रही है। स्पाइस जेट एक फरवरी 2024 से अयोध्या को देश भर में आठ प्रमुख शहरों से जोड़कर अपना नेटवर्क को और मजबूत करने के लिए तैयार है। चेन्नई, बेंगलुरु और मुंबई से पहले घोषित नॉन स्टॉप उड़ान के अलावा स्पाइस जेट अपने सेवाओं का विस्तार करेगा। एक फरवरी से शुरू होने वाले मार्गों में दरभंगा, दिल्ली, अहमदाबाद, जयपुर, पटना मार्ग शामिल है। उल्लेखनीय है कि मिथिला इलाके में केवल दरभंगा एयरपोर्ट ही कार्यरत है। ऐसे में यहां से अयोध्या के लिए उड़ान सेवा शुरू होने से सीता के मायके में हर्ष का माहौल है। सप्ताह में चार दिन ही मिलेगा सेवा। दरभंगा से अयोध्या व अयोध्या से दरभंगा के बीच सीधा उड़ान सेवा एक फरवरी से चलेगा। इसके लिए टिकटों की बुकिंग शुरू कर दी गई है। यह विमान सेवा सप्ताह में चार दिन उपलब्ध रहेगा। दरभंगा से अयोध्या के लिए सप्ताह में रविवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार व शनिवार को विमान सेवा उपलब्ध होगा। दरभंगा से विमान सुबह ग्यारह बज के बीस मिनट पर उड़ान भरेगा और एक घंटा दस मिनट के बाद विमान ठीक बारह बज के तीस मिनट पर अयोध्या में लैंड करेगा। दरभंगा से अयोध्या की फ्लाइट एक घंटा दस मिनट की है, जबकि पटना से अयोध्या की फ्लाइट एक घंटा की है। दोनों जगह से किराया समान है। दरभंगा से अयोध्या का किराया एक फरवरी को उनतीस सौ निन्यानवे रुपये है, जबकि पटना से अयोध्या का किराया भी उतना ही रखा गया। मौसम के कारण पिछले पाँच दिनों से दरभंगा की तमाम फ्लाइटें रद्द हैं और लोगों में इस बात को लेकर काफ़ी नाराज़गी है। लेकिन स्पाइस जेट की ओर से आई यह सूचना के बाद दरभंगा ही नहीं, आसपास के ज़िले में भी खुशी का माहौल है।